नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी, मेरे साथ मेरे सहयोगी वैभव भोला मौजूद हैं। वैभव, क्या करें, सीधे सेकंड इनिंग की बात कर लेते हैं, सेकंड सेशन की बात कर लेते हैं।
बिल्कुल बात करते हैं सेकंड सेशन की। Adelaide Test के पहले दिन का जो सेकंड सेशन था, हम जिस तरीके से हमने पहले भी बात की कि ये जो सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है, क्योंकि जो पहला सेशन था उसमें आपने दो विकेट गंवा दिए थे और आपके ज़्यादा रन नहीं बने थे। तो अगर बात करें दूसरे सेशन की, हम बात करें तो 75-25 इंडिया के फेवर में मैं इसलिए ये कहूँगा, 25% मैं ऑस्ट्रेलिया को इसलिए दूंगा क्योंकि अंत में जब आखिरी के 10-15 मिनट बचे थे तो ऑस्ट्रेलिया को चेतेश्वर पुजारा का विकेट मिल गया। अगर वो विकेट ऑस्ट्रेलिया को नहीं मिला होता और चेतेश्वर पुजारा सेकंड सेशन में के अंत तक भी बल्लेबाजी कर रहे होते तो ये पूरी तरीके से जो सेशन होता इंडिया के नाम होता।
इंडिया के नाम होता।
थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट ज़रूर रहा कि चेतेश्वर पुजारा लगभग 160 गेंदें खेलने के बाद चेतेश्वर पुजारा आउट है, लेकिन अच्छा सेशन रहा इंडिया के लिए।
हाँ।
थोड़ा सा चेतेश्वर पुजारा मैं ज़रूर मानता हूँ कि थोड़ा सा तेज़ वो और खेल सकते थे कि उन्होंने 43 रन बनाए 160 गेंदों पे। अगर यही रन मतलब 40 के आसपास की जगह 60-65 तक पहुंचते तो थोड़े इंडिया का जो स्कोरबोर्ड था वो भी बढ़ता और आपके खुद के रन भी बढ़ते।
हाँ, दो सवाल मेरे, एक चेतेश्वर पुजारा से जुड़ा हुआ, लेकिन उससे पहले अब आप ये कह रहे हैं कि इन दो सेशंस को अगर हम देखें तो एक पॉइंट गया ऑस्ट्रेलिया के पास, एक पॉइंट गया इंडिया के पास, मतलब हाँ
नहीं नहीं एक नहीं नहीं ऐसा नहीं है। जो पहला सेशन था वो पूरी तरीके से ऑस्ट्रेलिया का था और जो दूसरा सेशन है वो 75-25 इंडिया के फेवर में।
हाँ। ओके, मतलब अभी भी अभी भी आप ये बोल रहे हैं कि एडवांटेज ऑस्ट्रेलिया के पास है।
एडवांटेज अभी भी ऑस्ट्रेलिया है क्योंकि स्कोर बोर्ड पे आपने रन नहीं बनाया ना, आपके दो सेशन खत्म हो चुके हैं और आपने स्कोर सौ के सौ एक सौ सात रन, तो मतलब आप बहुत ही स्लो खेले हैं।
चलिए, हाँ, 107। अच्छा, अब ये मैं स्कोर बोर्ड देख रही हूँ, स्कोर कार्ड। मैं चेतेश्वर पुजारा की बात करूँ तो 160 गेंदें, 43 रन। और आप मुझे बता भी रहे थे कि बड़ा ट्रेंड कर रहे हैं ये ट्विटर पे।
नहीं नहीं चेतेश्वर पुजारा ट्रेंड नहीं करे, ट्रेंड कर रहे हैं राहुल द्रविड़।
हाँ,
खेल चेतेश्वर पुजारा रहे हैं लेकिन ट्विटर पे जो ट्रेंड हो रहे थे वो राहुल द्रविड़, वो बिल्कुल जिस तरीके से हम बात कर रहे थे कि जो भारतीय cricket की नई दीवार है चेतेश्वर पुजारा, इससे पहले जो दीवार थे वो राहुल द्रविड़ थे।
मतलब वो है राहुल द्रविड़, मतलब हमारी सुबह वाली बात सच हो गई है।
थोड़ी सी और ज़्यादा मैं कहूँगा कि जो राहुल द्रविड़ थे थोड़ी और मजबूत दीवार थे। चेतेश्वर पुजारा भी बस ऑलमोस्ट वहां तक पहुंच रहे, थोड़ा सा इनको अपने थोड़ा सा गेम को और थोड़ा ऊपर लेके आना पड़ेगा क्योंकि 160 गेंदों पे आप जब 43 रन बनाएंगे फिर वहां से राहुल द्रविड़ होते तो राहुल द्रविड़ अपना विकेट नहीं थ्रो करते, वो 160 गेंदों पे से आगे बढ़ते, वो 250 गेंदों तक जाते, 300 गेंद खेलते और वहां फिर वो शतक जरूर बनाते।
वक्त लगेगा।
तो यहाँ से अगर चेतेश्वर पुजारा आज शतक बनाते या कल अपने शतक को कंप्लीट करते तो मैं ये जरूर कहता कि वो दीवार पूरी तरीके से बन चुके हैं,
मतलब हम ये ज़रूर मान सकते हैं फौरी तौर पर कि Indian cricket की नई दीवार, जिसे हम राहुल द्रविड़ भी कहते हैं, वो बनने जा रही है। मतलब हाँ, हाँ, फिनिशिंग की ज़रूरत है, हाँ, प्लास्टर व्लास्टर कर देगा, हाँ
ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। बस थोड़ी बहुत जैसे कह सकते हैं फिनिशिंग, शायद पेंट का आखिरी में जो पेंट करते हैं कि उसको जो थोड़ा सा सुंदर बनाने के लिए वो पेंट करने की जरूरत है, पेंट करने की जरूरत है, थोड़ा सा और बस जरूरत है।
हाँ, मतलब प्लास्टर व्लास्टर हो गया, पेंट करने की और थोड़ा डिजाइन विजाइन की ज़रूरत है। अच्छा, अब आगे बढ़े विराट कोहली की तरफ। कप्तान कोहली उनतालीस रन 111 बॉल्स, चार मेरे ख्याल से चार चौके हैं।
चार चौके।
इनकी पारी को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, विराट कोहली की पारी जो थी ना, आज मुझे बड़ी अच्छी लगी है। क्या होता था जब विराट कोहली ऑस्ट्रेलिया में खेलते थे या इंग्लैंड में खेलते थे तो जो तेज़ गेंदबाज होते थे वो क्या कोशिश करते थे, वो चौथे पांचवें स्टंप पे छठे स्टंप पे गेंदबाजी करते थे और विराट कोहली उस गेंद को ढूंढते थे, वो जाते थे उस पर खेलने के लिए, कई बार उनका उस पर पैर भी नहीं चलता था तो वो जाते थे कि किसी तरीके से बॉल को मैं छू लूँ और फिर वो आउट हो जाते थे। पिछले दौरे पे जब ऑस्ट्रेलिया गए थे विराट कोहली, वहाँ पर जेम्स पैटिंसन की हम जिस तरीके से पैट कमिंस की बात करूं, बहुत परेशान किया था विराट कोहली को, वही चौथी पांचवी और छठी लाइन पे। लेकिन आज हमने ये देखा कि विराट कोहली ज़्यादा कोशिश नहीं कर रहे थे, वो जो बाहर की गेंदें जा रही थी तो उसको बहुत इज्जत दे रहे थे, बहुत सम्मान दे रहे थे और वो गेंदों को धीरे धीरे छोड़ रहे थे। वो थोड़ी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आज मेरे को लगता है कि जब विराट कोहली बल्लेबाजी कर रहे थे तो उन्होंने ऑफ के बाहर तो गेंदें ज़रूर रखी, लेकिन वो गेंदें गुड लेंथ पे नहीं थी, वो थोड़ी शॉर्ट आपने गेंदबाजी की। तो जब शॉर्ट गेंदबाजी आप कर रहे हैं तो फिर विराट कोहली मेंटली प्रिपेयर हो गए थे कि ठीक है शॉर्ट गेंद कर रहे हैं, ऑफ से बाहर जा रही है तो उसको छोड़ते गए। अगर वो थोड़ी बॉल ऊपर डलती, थोड़ा सा और विराट को थोड़ा सा ललचाते कि विराट जाके शॉर्ट खेलें, तो शायद उनका एक चांस बन सकता था, लेकिन वो चांस आज बना नहीं। और एक चीज़ हमें देखने को बड़ी अच्छी मिली कि पिछले दौरे पे जब पैट कमिंस गेंदबाजी कर रहे थे तो एक ही लाइन से, एक ही टप्पे से उनकी गेंद बाहर भी निकलती थी और एक ही टप्पे से उनकी गेंद अंदर आती थी, जिसपे विराट कोहली को परेशानी होती थी। लेकिन आज वो परेशानी भी विराट कोहली को नहीं हुई। और जिस तरीके नहीं नहीं विराट कोहली में जिस तरीके से मेरे को लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा मेंटली प्रिपेयर आज और ज़्यादा होकर आए इस दौरे के लिए, और काफ़ी अच्छे स्पेस ऑफ माइंड में भी विराट कोहली हमें नजर आ रहे हैं।
क्या ये बॉल के कारण है? प्रिपेयर्ड होकर आए।
और विराट कोहली जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में जब विराट कोहली खेलते हैं तो 22 की 21 खिलाड़ी एक तरफ, दूसरा विराट कोहली एक तरफ होते हैं।
हाँ, क्या कहा भी जाता है।
बिल्कुल।
अच्छा, एक सवाल और वाइंड अप से पहले मैं आपसे पूछ लेती हूँ, जिस तरीके से हम ये पूरा टेस्ट मैच देख रहे हैं, आज डे वन है, अब मेरे ख्याल से एक सेशन और है, अगर इसमें भी विराट कोहली टिके रहते हैं तो वो जो हमारी सेंचुरी की उम्मीदें हैं वो बरकरार रहेंगी?
एक सेशन और बचा है। आपको सिर्फ सेंचुरी नहीं देखनी यहाँ से ज्योत्सना, आपको सेंचुरी के साथ साथ आपको इस टेस्ट को हर हाल में जीतना है। आपको ये नहीं भूलना चाहिए कि आप यहाँ पर टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी कर रहे हो, जिसका आपको एडवांटेज चौथी पारी में भी मिल सकता है कि गेंद ज़्यादा घूमेगी तो आपको ऑस्ट्रेलिया को ये बिल्कुल आपको पहले यहाँ पे कम से कम कोशिश ये करें कि जिस तरीके से हमारी सुबह भी बात हुई कि आपको साढ़े तीन सौ से चार सौ रन बनाने होंगे, जिससे ऑस्ट्रेलिया के ऊपर आप एक मनोवैज्ञानिक बढ़त लें।
मिल सकता है, बनाने हैं। हाँ,
तो अगर आपको वहां तक पहुंचना है तो उसके लिए आपको विराट कोहली से सिर्फ सौ रन में एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, मैं विराट कोहली से एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि कम से कम वो जब सौ को ना डेढ़ सौ तक लेके जाएं तभी आपको एक बड़े स्कोर आप बना पाएंगे।
मतलब हाँ, मतलब विराट कोहली से अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद है, साथ ही टीम इंडिया से अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद है, और उम्मीद ये भी कि मोमेंटम जो ऑस्ट्रेलिया के पास है वो मोमेंटम आप लें, छीने, तभी आगे कुछ बात बन पाएगी। बहरहाल आप लोग हमारे साथ जुड़े, बहुत शुक्रिया। हम आपके लिए अपडेट्स यूं ही लगातार लेकर आएंगे। Thank you.